नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आप लोगों से कहा था कि मैं CUET में main domain fine art subject का पूरा syllabus आपको शिक्षाप्रवाह पर कराऊंगी, तो उसी सीरीज़ में, क्योंकि अब जल्दी ही आपका एग्ज़ाम होने वाला है, उसी सीरीज़ में पहली वीडियो लेकर के मैं आ रही हूँ। इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं राजस्थानी चित्रकला को। राजस्थानी चित्रकला के सभी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आपके इस वीडियो से क्लियर हो जाएंगे और ये टॉपिक आपका बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ऐसी मैं उम्मीद करती हूँ। तो बेटा, अगर आप शिक्षाप्रवाह पर पहली बार आए हैं, आपने अभी तक भी शिक्षाप्रवाह को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सबसे पहले आप शिक्षाप्रवाह को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो बेटा अगर आपको अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना। शुरू करते हैं हम राजस्थानी चित्रकला। देखिए बेटा, वैसे तो ये बहुत ही बड़ा एक टॉपिक है जिस पे बहुत ही विस्तृत क्लासें भी लग सकती हैं और बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चंस इससे हो सकते हैं, लेकिन क्योंकि आप फ़ाइन आर्ट में आ, मतलब BFA में admission लेने के लिए इसकी तैयारी कर रहे हैं, तो बहुत ही लिमिटेड syllabus यहाँ पर आपको दिया गया है, तो उसी लिमिटेड syllabus को हम यहाँ पर पढ़ेंगे। तो राजस्थानी चित्रकला जो है वो लघु चित्रकला है। लघु चित्रकला बेटा आप लोगों ने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा होगा, किसको कहते हैं? छोटे आकार के चित्रों को लघु चित्रकला कहते हैं। इससे पहले जो भी चित्र बने थे वो या तो दीवारों पर, पहाड़ों पर, शिलाओं पर, गुफाओं पर बने थे और वो बड़े आकार के चित्र हुआ करते थे। अब जब वो चित्र पोथियों में बने हैं, ग्रंथों में बने हैं या सेपरेट भी बने हैं, तो फिर वो छोटे आकारों में बने हैं, ठीक है। इसलिए ये लघु चित्रकला कहलाती है राजस्थानी चित्रकला। और इस चित्रकला में जो आपको आ, कलर यूज़ किए गए हैं वो जल रंग प्रयोग किए गए हैं, ठीक है। पानी के रंगों का प्रयोग राजस्थानी शैली में टेम्परा विधि से किया गया है। अब पानी के रंग जो होते हैं बेटा वो पारदर्शी होते हैं, लेकिन उन्हीं रंगों को जब हम अपारदर्शी बना देते हैं, ओपेक बना देते हैं, तो वही चीज़ कहलाती है टेम्परा। और कलर को ओपेक या अपारदर्शी बनाने के लिए क्या करना होता है, बस किसी भी प्योर कलर के अंदर थोड़ा सा वाइट या फिर डार्क कलर मिक्स करना होता है, ब्राउन कलर मिक्स करना होता है, तो वो कलर ओपेक हो जाता है, अपारदर्शी हो जाता है और वही टेक्निक कहलाती है टेम्परा तकनीक। तो राजस्थानी शैली के लघु चित्रों में कलाकारों ने जिस तकनीक का प्रयोग किया है वो है टेम्परा तकनीक, ठीक है बेटा। अब राजस्थानी चित्रकला, लघु चित्रकला मतलब कि राजस्थान के एरिए में जिस कला का जन्म हुआ या राजस्थान के कलाकारों ने राजस्थान में रहकर जिस कला को उत्पन्न किया वो राजस्थानी कला कहलाई, ठीक है। और ये जो कला थी वो इतनी यूनिक थी कि देश विदेश के अनेक कला मर्मज्ञों का ध्यान इस कला की तरफ आया, ठीक है। और ये जो कला है वो मध्य युग की कला है, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख भी रहे होंगे। मध्य युग कौन सा होता है बेटा? एक तो हो गया पुरातनवादी कला, परंपरावादी कला, प्राचीन कला, जिसके अंदर आपने अजंता, जोगीमारा वगैरह वो सब पढ़ा। उसके बाद आपकी कला आ गई आधुनिक कला, जो कि आपके सिलेबस में है, जिसे आप आगे पढ़ेंगे। और उसके बीच की जितनी भी कला हैं, जैसे राजस्थानी है, मुगल है, पहाड़ी है, ये सारी ही मध्य युग की कला कहलाती हैं। और इन कलाओं का संबंध सीधे सीधे भारतीय संस्कृति और सभ्यता पर आधारित है, ठीक है। राजस्थानी चित्रकला का विकास समृद्धि केवल एक या दो केंद्रों पर ना होकर के अनेक दरबारी नगरों में, राजधानियों में, मंदिरों में व सामंतों के ठिकानों पर हुए। राजस्थानी शैली की चार उपशैलियाँ, मतलब अगर राजस्थानी शैली को उपशैलियों में विभाजित किया जाए, जैसे कि आनंद कुमार स्वामी ने किया है, तो उसकी चार उपशैलियाँ हैं, ठीक है। मेवाड़, मारवाड़, हाड़ौती और ढूंढाड़। तो बेटा इन चार उपशैलियों की भी उपशैलियाँ थीं, तो जिसमें कि आपके सिलेबस में कौन कौन सी हैं? मेवाड़ है, जयपुर है, बीकानेर है, कोटा है, बूंदी है, जोधपुर है, बीकानेर। आपको सिर्फ इन्हीं को पढ़ना है। आपको इन चारों के अंदर जो और काफ़ी सारी हैं, जैसे नागौर है, झालावाड़ है, देवगढ़ है, इन सारी चीज़ों को आपको नहीं पढ़ना। आपके सिलेबस में सिर्फ गिनी चुनी चार पांच शैलियाँ ही हैं और उन्हीं शैलियों को हम इसके अंदर पढ़ेंगे। तो राजस्थानी कला का विषय जो था वो धार्मिक था। वैष्णव क्या होता है? यानी कि भगवान विष्णु पर आधारित, यानी कि राम पर, कृष्ण पर आधारित जो चित्र बनेंगे उनको वैष्णव बोला जाएगा, है ना। चित्र का विषय वैष्णव यानी कि भगवान विष्णु के जो अवतार हैं उन पर आधारित चित्र। प्रकृति अंकन, घरेलू व्यक्तित्व और ऐतिहासिक जीवन पर आधारित चित्र भी राजस्थानी शैली में बने हैं। राधा कृष्ण की विभिन्न लीला, जैसे कि राम कथा हो गया, शिव पुराण हो गया, महाभारत, भागवत, नायक नायिका भेद, राग रागनी, बारहमासा। नायक नायिका भेद क्या है? मतलब उसके अंदर नायक और नायिकाओं पर जो फिल्माए गए गीत, एक तरह से चित्रकार आज के टाइम पे तो मतलब सॉन्ग्स बन जाते हैं, और उस समय क्या होता था, उन पे कुछ कविताएं लिखी जाती थी और उन कविताओं पर चित्र बनते थे। राग रागनियाँ क्या हो जाता है?
जो हमारे यहाँ पर छह प्रमुख राग बताए गए हैं और उनकी जो पत्नियाँ हैं जिनको हम रागनियाँ बोलते हैं, उन पर आधारित चित्र भी यहाँ पर बने हैं। बारह मासा क्या है? साल में जो बारह महीने होते हैं उन बारह महीनों पर आधारित चित्रांकन बारह बारह मासा कहलाता है। ऋतु वर्णन यानी कि जो छह ऋतु हैं उन छह ऋतुओं पर चित्रण, दरबारी जीवन, उत्सव, शिकार, राजा रानियों पर चित्रांकन, नर्तकियों का, वादिकाओं का, लोक कथाओं का, इन सभी विषयों पर आधारित चित्र जो बने हैं वो राजस्थानी शैली में बने हैं। बारह मासा में इन्होंने कौन कौन सी आ, मास को उठाया है? तो हिंदी कैलेंडर के अकॉर्डिंग फाल्गुन मास, चैत्र, बैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, सावन, भादो, इन सभी महीनों पर आधारित चित्र यहाँ पर चित्रकारों ने बनाया है। इसके अंदर उन्होंने प्राकृतिक सौंदर्य से सुखी और दुखी नायिका के मानसिक भावों को चित्रित किया है। राजस्थानी चित्रकला में गीत गोविंद और भागवत पुराण पर आधारित चित्र भी बने हैं। श्रीनाथ जी के अनेक स्वरूप व लीलाएं, कृष्ण संबंधी लीलाएं जैसे कि गाय चराना, दान लीला, नाग का दमन करना, मुरलीधर, रास रचाना, चीरहरण, बकासुर वध, राम दरबार, राम रामायण युद्ध, पंचवटी, शिव परिवार, गणेश लक्ष्मी यहाँ के चित्रकारों के प्रमुख विषय रहे हैं। जनमानस में संगीत के प्रति रुचि ने राग रागनियों के चित्रण को बारहमासा के प्रतीकात्मक रूपों की तरह प्रत्येक राग से पड़ने वाले मानसिक प्रभावों को नायक और नायिका के माध्यम से दिखाया है। अब यहाँ पर एक वर्ड आया है श्रीनाथ जी, ठीक है। तो श्रीनाथ जी पर जो आधारित चित्र बने हैं वो राजस्थानी शैली की एक उपशैली है जिसका नाम है नाथ द्वारा, और ये उपशैली है मेवाड़ राज्य की। तो नाथ द्वारा में ही श्रीनाथ जी पर आधारित चित्र बने हैं। वो एक कपड़े पर चित्र बनाए जाते हैं जिसमें श्री कृष्ण के जीवन संबंधी लीलाओं को चित्रित किया जाता है और वो श्रीनाथ जी की प्रतिमा यानी कि जो मुख्य मूर्ति होती है उसके पीछे लगाया गया पर्दा होता है, ठीक है। तो अब इसके बाद देख लेते हैं राजस्थानी शैली की विशेषताएं क्या है। काफ़ी हद तक आप ऊपर समझ गए होंगे, लेकिन कुछ विशेषताएं यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं। तो रेखाओं में ऊर्जा है, लय है और भाव है राजस्थानी शैली की। रंग जो हैं वो बड़ी सतर्कता से, सामंजस्य से, तालमेल स्थापित करते हुए भरे गए हैं और जिन रंगों का प्रयोग किया गया है वो है लाल, पीला और जोगिया। जोगिया से यहाँ पे मतलब है नारंगी रंग यानी कि ऑरेंज कलर से। प्रकृति में जिन चीज़ों का चित्रांकन किया गया है वो है पेड़, जल, पक्षी, पहाड़, इन सभी को आलंकारिक रूप में बनाया गया है। चित्र में प्रकृति का विराट स्वरूप व वस्तु का सुंदर संबंध दिखाया गया है।
एक चश्म चेहरे बनाए गए हैं। भाव प्रवणता यानी कि चेहरे पर भाव दिखाया गया है कि हाँ उदास है, खुश है या फिर परेशान है, ठीक है। तो शारीरिक सौंदर्य के साथ साथ स्त्रियों के नयन यानी कि स्त्रियों की जो आंखें हैं वो मछली के समान भावपूर्ण चेहरा तथा आकर्षक बनाया गया है। राजपूत सभ्यता संस्कृति का जीता जागता स्वरूप इन शैली में यानी कि इन चित्रों में देखा जा सकता है। नायक नायिकाओं के श्रृंगार, झीने यानी कि हल्के वस्त्र, हल्के it means पारदर्शी वस्त्र, रंग बिरंगी पोशाकें, कानों के झुमके, नयन मतलब आंखें, हार, पायल, चूड़ियाँ, आभूषण, कोमल शरीर उनका बनाया गया है और उस पर वो आभूषण अंकित किए गए हैं। युद्ध के मैदान में, मंदिरों के जगमोहनों में, विलासी महाराजाओं के आलिंदों में एवं त्योहार व उत्सवों के चित्र में भवनों को, हवेली को, प्राचीन मंदिर, घर को, दीवार व चित्र पृष्ठभूमि में इन सारी चीज़ों को, इमारतों को दर्शाया गया है। और इमारत जो है वो मुख्यतः सफ़ेद रंग से यहाँ पर चित्रकार ने चित्रित की है। अब इसके अलावा है राजस्थानी शैली विकास के केंद्र और उपशैलियाँ। तो राजस्थानी शैली का जो विकास और समृद्धि है वो एक या दो केंद्रों पर ना होकर के बहुत सारे केंद्रों पर हुई है, जैसा कि मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ। चारों कौन कौन सी हैं? मेवाड़, मारवाड़, हाड़ौती और ढूंढाड़। तो मेवाड़ के जो केंद्र हैं वो है उदयपुर, नाथद्वार, प्रतापगढ़ और देवगढ़। मेवाड़ के नाथद्वारा के बारे में हमने बातें कर ली है, जहाँ पर बना है श्रीनाथ जी के चित्र, ठीक है। दूसरी है मारवाड़ शैली। मारवाड़ शैली से आपको पढ़, मैं इसमें से सिर्फ उन्हीं को टिक करूँगी जो आपके सिलेबस में है। तो मेवाड़ में आप पढ़ोगे उदयपुर और नाथद्वारा को, आपको प्रतापगढ़ और देवगढ़ को नहीं पढ़ना है। मारवाड़ में आप पढ़ोगे जोधपुर को, बीकानेर को, किशनगढ़ को, आपको नागौर शैली को नहीं पढ़ना है। हाड़ौती में आप पढ़ोगे बूंदी को और कोटा को, झालावाड़ आपने नहीं पढ़ना है। ढूंढाड़ में आप पढ़ोगे जयपुर को, इसके अलावा आपको ढूंढाड़ की और कोई भी शैली को नहीं पढ़ना है। आपके सिलेबस में सिर्फ यही कुछ शैलियाँ हैं। तो अब जान लेते हैं राजस्थानी शैली के प्रमुख कलाकार और संरक्षण देने वाले राजा कौन थे। तो मेवाड़ शैली जो है वो है महाराजा जगत सिंह। ये इस शैली के प्रमुख राजा थे जिन्होंने मेवाड़ शैली को संरक्षण दिया। और इस शैली के प्रमुख कलाकार हैं साहबदीन मनोहर नूर मोहम्मद। अगर आप बाकियों को याद ना भी करें तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब है जयपुर शैली। जयपुर शैली के राजा का नाम था जय सिंह, जैसा कि आप लोगों को पता ही है। जय सिंह जिन्होंने जयपुर राज्य को बसाया था। तो उन्होंने उन्हीं को जयपुर में कला को प्रचार करने में महत्वपूर्ण योग्यता जयसिंह की ही थी, तो उन्हीं को वहाँ का प्रथम कला प्रेमी शासक भी कहा जाता है। और अब जयपुर शैली के सबसे ज़्यादा फेमस चित्रकार हैं साहिब राम, ठीक है। इसके अलावा गोविंद, हीरानंद, मोहम्मद शाह, त्रिलोक, लाल चितेरा, रामजी दास, गोविंद, इन सबको आप याद रख सकते हैं। अब है कोटा बूंदी। कोटा बूंदी शैली में जो राजा थे जिन्होंने इस शैली का पोषण किया वो थे राजा राम सिंह और उम्मेद सिंह, ठीक है। इन्होंने इस शैली का प्रचार प्रसार किया और अपने यहाँ पर कला को आ, मतलब पनपने दिया, उभरने दिया, विकसित होने दिया। और यहाँ के जो प्रमुख कलाकार हैं वो है डोडिया और डालू। इसके अलावा आप बाकी कलाकारों को भी पढ़ सकते हैं। अब किशनगढ़ शैली, किशनगढ़ शैली के जो राजा हैं जिन्होंने किशनगढ़ राज्य की स्थापना करी वो तो हैं राजा किशन सिंह, और उन्हीं के नाम पर इस राज्य का नाम भी पड़ गया किशनगढ़। लेकिन वो शासक जिन्होंने किशनगढ़ शैली की कला को पहचान दिलाई वो हैं राजा सावंत सिंह। और जो प्रमुख कलाकार हैं जिन्होंने, जिनके नाम से पूरी की पूरी किशनगढ़ शैली या फिर हम कहें कि राजस्थानी शैली को जाना जाता है, तो उनका नाम है निहाल चंद। इसके अलावा आप साहिब राम, सीताराम, साहिब राम क्या है, इन्होंने जयपुर शैली में भी काम किया है, तो ये दोनों शैलियों में इन्होंने काम किया है। तो लालचंद हो गए, सीताराम, भोलाराम, ये हैं। ये जो नागरी दास हैं, नागरी दास के बारे में बेटा अगर मैं आपको बताऊं तो नागरी दास राजा सावंत सिंह का ही दूसरा नाम है। सावंत सिंह ने नागरी दास उपनाम से नागर समुच्चय ग्रंथ लिखे थे, तो मतलब पिछहत्तर ग्रंथ लिखे थे और उन ग्रंथों का जो समूह था, यानी उन पिछहत्तर ग्रंथों का जो एक साथ समूह था उसको नागर समुच्चय के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो नागरीदास कोई और नहीं थे, किशनगढ़ शैली के राजा सावंत सिंह ही थे। अब है जोधपुर शैली बेटा आपकी सिलेबस में। तो जोधपुर राज्य की स्थापना करी थी राव जोधा ने, और ये यहाँ के फ़तेह मोहम्मद हो गए, दाना प्रसाद हो गए, ये यहाँ के फेमस कलाकार हैं। बीकानेर शैली के जो फेमस बीकानेर शैली की स्थापना करी थी, देखो राव बीका ने, राव बीका के नाम पर ही बीकानेर राज्य का नाम पड़ा है ना। और इसके अलावा रुकनुद्दीन यहाँ पर आ, लिखा हुआ नहीं है, लेकिन रुकनुद्दीन बीकानेर शैली के बहुत ही ज़्यादा फेमस कलाकार थे। इसके अलावा अली रजा, हसन रजा और बाकी आप देख ही रहे हैं शाह मोहम्मद बीकानेर शैली के चित्रकार थे।
राजस्थानी शैली की प्रमुख शैलियाँ, जैसा कि ऊपर जो आपके सिलेबस में है, मैं सिर्फ उन्हीं शैलियों को यहाँ पर लेकर के आई हूँ। तो मेवाड़ शैली, तो मेवाड़ शैली राजस्थानी चित्रकला की अमर धरोहर है। किस लिए? राजस्थानी शैली में सर्वप्रथम जो चित्रांकन शुरू हुआ, सबसे पहले जो चित्र बने वो बने मेवाड़ राज्य में। ठीक है, अगर हम कहते हैं कि जैसे राजस्थानी शैली का समय सोलहवीं से उन्नीसवीं शताब्दी माना जाता है, तो सोलहवीं शताब्दी में सबसे पहले मेवाड़ शैली में चित्र बनने शुरू हुए और उसके बाद राजस्थान के अलग-अलग कला केंद्रों में चित्र बने। तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल और लोक कला पर आधारित जो चित्र बने, जहाँ पर बिल्कुल प्लेन कलरों कलर्स का प्रयोग चित्रकारों ने किया, वो राज्य था मेवाड़। यहाँ पर राजस्थान के जनजीवन, धर्म, सामंती जीवन का जीता जागता स्वरूप मेवाड़ शैली में दिखता है। वैष्णव संप्रदाय की ज्ञान ज्योति और उज्ज्वलता ने कृष्ण को अधिक महत्वपूर्ण देवता बना रखा है। भागवत पुराण वैष्णवों को वैष्णवों का धर्म ग्रंथ बताया गया है और भागवत पुराण पर अनेक कवियों और कलाकारों ने रचनाएं की हैं और उन रचनाओं पर ही चित्रकारों ने चित्र बनाए हैं। तो कृष्ण की जीवन लीलाओं पर आधारित बहुत से चित्र जो हैं मेवाड़ शैली में बने हैं। इसके अलावा एक चित्र है दशरथ का लौटते हुए जुलूस, ये चित्र भी मेवाड़ शैली में बनाया गया है। इसके अतिरिक्त दरबारी संगीत, नृत्य का निश्चित रूप से इन चित्रकारों पर गहरा प्रभाव पड़ा है और इन्हीं से प्रेरणा पाकर चित्रकारों ने दरबारी जीवन, राग रागनियों का चित्रांकन किया। दरबारी जीवन तो जैसे राजा बैठे हैं तो राजा ने जिस वक्त जिस चित्रकार को याद किया और जिस हिसाब से उन्होंने अपने दरबार का चित्रांकन उससे करने के लिए कहा, वैसा चित्रांकन उन्होंने कर दिया। राग रागनियाँ बहुत से कवि थे जिन्होंने की लिखी हुई थी, उन कविताओं के आधार पर चित्रकारों ने चित्रांकन किया। कई बार स्वतंत्र चित्रांकन किया तो कई बार पोथियों में चित्रांकन किया। लेकिन रागमाला जो इस शैली में बनी हुई है वो बहुत ही ज़्यादा फेमस है। सत्रहवीं शताब्दी के अंत में चित्रकारों ने कुछ बड़े आकार की चित्रमालाएं यानी कि चित्र श्रृंखलाएं तैयार करी, जैसे कि भक्त रत्नावली, पृथ्वीराज रासो, दुर्गा महात्म्य और पंचतंत्र पर आधारित चित्रमालाएं। इस समय नायिका भेद, बारहमासा और रागमाला बहुत ही ज़्यादा फेमस हुए। रंग योजना कैसी थी मेवाड़ शैली की अगर हम बात करें तो मेवाड़ शैली के चित्रों में चटक रंग जैसे कि चटक लाल, केसरिया, पीला, नीला और जोगिया, जो कि मैं आपको बता चुकी हूँ, बड़ी कुशलता से भरे गए हैं। आकृतियों के चेहरों पर सुरा के समान ललिमा युक्त रंग का प्रयोग किया गया है। ठीक है, सुर मतलब थोड़ा थोड़ा नारंगी रंग लिए हुए चित्रित किया गया है।
मेवाड़ शैली में मानव आकृतियों की जो नाकें हैं वो लंबी हैं, चेहरा गोल है, मछली नुमा आंखें बनी हुई हैं। स्त्री को आकार में थोड़ा छोटा नाटा यानी कि कम हाइट का चित्रित किया गया है। चोलियां और जो वस्त्र हैं वो कढ़े हुए चित्रित किए गए हैं, फूल पत्तियां उसमें बने हैं, पारदर्शी ओढ़ी ओढ़नियाँ मतलब कि दुपट्टा चुनरी जिसको हम कहते हैं बनाया गया है। मेवाड़ शैली में प्राकृतिक चित्रों में उन्होंने पेड़ को, पर्वत को, जलधारा को यानी कि छोटे छोटे सरोवर या नदियों को और जंगल के सुंदर चित्र बनाए हैं। वृक्षों को अधिकतर उन्होंने झुंडों में चित्रित किया है। पशु पक्षियों का चित्रण सजीव है और भावुक है। मेवाड़ शैली के चित्रों में सामाजिक जीवन पर चित्रकार के द्वारा ग्राम यानी कि गांव का जीवन, दरबार, जुलूस, विवाह, उत्सव, संगीत, नृत्य, युद्ध और आखेट संबंधी दृश्य चित्रित किए गए हैं। अब हम यहाँ पर बात करेंगे बूंदी शैली की। तो बूंदी शैली जैसा कि मैंने बताया उम्मेद सिंह शासक थे और उम्मेद सिंह शासक ने बूंदी शैली को एक तरह से उसका उद्भव किया, विकास किया, चित्रकारों को प्रोत्साहित किया और चित्र बनाए। पहले क्या होता था कि कोटा और बूंदी एक ही शैली मानी जाती थी, लेकिन बाद में कोटा शैली को अलग अस्तित्व प्रदान किया गया और बूंदी शैली को अलग अस्तित्व प्रदान किया गया। लेकिन जो शासक थे जिन्होंने कोटा और बूंदी को पोषित किया वो एक ही थे, जिनका नाम था उम्मेद सिंह। तो अब ये जो बूंदी शैली है वो टोंक, जयपुर, पश्चिम में मेवाड़, दक्षिण पूर्व में कोटा व झालावाड़ की रियासतों से घिरा हुआ एक शांत प्रदेश है। हरित प्रदेश यानी कि जंगलों से भरपूर, हरियाली से, प्राकृतिक वातावरण से परिपूर्ण एक जगह है। तो बूंदी शैली कोटा, बूंदी और झालावाड़ में मेवाड़ की तरह ही एक स्वतंत्र शाखा थी जो कुछ समय पश्चात मुगल प्रभाव से युक्त हो गई। तो इस शैली में जो रेखाएं हैं वो कोमल हैं, गतिपूर्ण हैं और भाव प्रधान हैं। मानव आकृति जो है वहाँ पे कद लंबा है, मतलब लंबी मानव आकृति बनाई गई है। इखरा यानी कि पतला दुबला, स्फूर्तिमान यानी कि फुर्तीमय शरीर बनाया गया है। स्त्रियों के चेहरे गोल हैं, छोटे होठ हैं, छोटी नाक है और जो उनकी ठुड्डी है वो भी छोटी है। चिबुक यानी कि ठुड्डी, चिन। अब है महान भारतीय चित्रकला, सॉरी, इसके अतिरिक्त तीसरा पॉइंट है यहाँ पर, प्राय वेशभूषा में काले रंग के लहंगे, लाल चुनरी और धवल कचुकी बनी हुई दिखाई गई है।
धवल कचुकी से मतलब है चोली, ठीक है। चौथा, पुरुष आकृतियों को नीला वर्ण, जैसे कि मैंने आपको बताया है, कृष्ण के वर्ण में या विष्णु जी के वर्ण में बनाया है। चूड़ी छाती बनाई गई है, गोल चेहरा है, दाढ़ी है, मूछ है, भारी चिन्ह है, हैवी चिन्ह है उनकी, झुकी हुई पगड़ियाँ, लंबा जाम्बा, चुन्नटदार पजामा, कमर में पटका। कमर में पटका आप समझते हो ना, पुराने फिल्मों में आप देखते होगे ऐसे हीरो नीचे ऐसे धोती या पजामा पहन लेता था, ऊपर कुर्ता पहनता था और एक गमछा सा कमर पे बांध लेता था। तो वो जो गमछा सा कमर में बांधा गया होता है ना, अधिकतर बिहार में भी आप देखते होंगे, तो वहाँ पे जो नायक होता है वो बांधता है, तो उसी को यहाँ पे पटका बोला जाता है, ठीक है। इसके अतिरिक्त बूंदी शैली के चित्रों में गाल, नाक व कानों के आसपास जो है शेड यानी कि छाया भी दिखाई है, जिससे कि चित्रों में भाव निकल करके आया है। आकाश का जो वर्ण है वो चित्र योजना को एक भव्य विशेषता प्रदान यहाँ पे करता है। आकाश में बादलों को लाल सुनहरे रंगों से सजा करके इंद्रधनुषी आभा दिखाने का प्रयास यहाँ पर किया गया है। सोने चांदी के रंगों का प्रयोग, देखिए ये बहुत निजी विशेषता है। पॉइंट नंबर सेवन की अगर मैं बात करूँ तो पॉइंट नंबर सेवन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है बूंदी शैली के लिहाज से कि सोने और चांदी का प्रयोग जो है ना यहीं पे किया गया है बूंदी शैली में, अगर संपूर्ण राजस्थानी शैली की हम बात करें तो। और कुछ इसी तरह के क्वेश्चंस हैं जो आपसे पूछे जाएंगे, जो उस जगह की निजी विशेषता है, है ना। तो अब है प्रमुख रंग पीला, लाल, हरा, सफ़ेद, काला, नीला, गेरुआ, हिरोंजी तथा रामरज है। पीला तथा लाल रंग प्रमुखता से यहाँ पर उपयोग में लाया गया है। राग रागनियाँ, नायक नायिका, बारहमासा, ऋतु चित्रण, कृष्ण लीला, दरबार दृश्य, शिकार, होली, दशहरा, तीज, जैन तीर्थंकरों पर भी आधारित जो चित्र हैं वो यहाँ पर कहाँ पर बूंदी शैली में बने हैं। अठारहवीं शताब्दी में राव सर्जन सिंह के हाथी, ग्रीष्म यानी कि गर्मी के मौसम में हाथी, कांटा निकालती हुई स्त्री, राधा और कृष्ण का मिलन बूंदी शैली के प्रमुख चित्र हैं। यहाँ के प्रमुख जो चित्रकार हैं वो हैं किशनदास, शिवदास, देवदास और गोपी। आप दास से भी याद रख सकते हैं, जिन चित्रकारों के पीछे दास लगा हुआ है उन चित्रकारों का संबंध कोटा और बूंदी से है, ठीक है। अब बीकानेर शैली के बारे में हम थोड़ा सा पढ़ेंगे तो राव बीका ने बीकानेर रियासत को बसाया था और यहाँ पर जो चित्रकार थे वो मुख्यतः वो थे जो मुग़ल दरबार से आए थे। क्या हुआ कि जहांगीर और शाहजहां के बाद औरंगजेब जो है मुगल दरबार में ऐसे राजा हुए और औरंगजेब जो थे वो कट्टर मुस्लिम थे और उन्होंने चित्रकला को धर्म के विरुद्ध घोषित कर दिया। तो उन्होंने या तो चित्रकारों को मार दिया या फिर अपने राज्य से भगा दिया। तो कुछ लोग जो जान बचा करके मुगल दरबार से भागे थे चित्रकार, उन लोगों को जिस राजा ने अपने यहाँ पर पनाह दी वो बीकानेर के थे। ठीक है, तो इस वजह से कहते हैं कि मुगल दरबार से जो चित्रकार भागकर आए थे उन्होंने राजस्थान के बीकानेर शहर में आकर बीकानेर शैली को उत्पन्न किया। और बीकानेर कहाँ पर आ जाता है? मारवाड़ राज्य में आ जाता है। तो एक तरह से मारवाड़ी कला जो है वो मुगल चित्रकारों की देन है। इस समय में जो चित्र बने वो बने आदिनाथ के, पार्श्वनाथ के तथा जैन मंदिरों में भित्ति चित्रण भी बीकानेर शैली में हुआ है। बीकानेर शैली में महाभारत पर आधारित, रामायण पर आधारित, कृष्ण लीला पर आधारित चित्रांकन भी किया गया है। यहाँ के जो स्त्री और पुरुष हैं उनके जो वेशभूषा से मतलब है, उनके जो कपड़े हैं, जो उनके वस्त्र हैं, उनके परिधान हैं, वो जोधपुर शैली के समान चित्रित किए गए हैं। यहाँ पर जो आ, कपड़े हैं उसमें फहरान यानी कि घेर थोड़ा सा कम है। यहाँ पर आंखें जो चित्रित की गई हैं वो मुगलियाँ आंखें चित्रित की गई हैं और आंखों में प्रेम दिखाने का प्रयास चित्रकारों ने किया है। भवनों को, गुंबदों को यानी कि इमारतों को विशेष महत्व बीकानेर शैली में दिया गया है। रसिक प्रिया पर, रागमाला पर, श्रृंगार पर आधारित, शिकार पर आधारित व्यक्ति चित्रण, जो व्यक्ति चित्रण होता है मतलब किसी व्यक्ति का पासपोर्ट साइज फोटो आज आप खिंचा लो कहीं पे जाके, तो जिसके अंदर आपका थोड़ा सा मतलब आधे कंधे दिखेंगे, गर्दन दिखेगा और फेस दिखेगा, तो इस तरह का व्यक्ति चित्रण किया जाता था। कहाँ? बीकानेर शैली में। व्यक्ति चित्रण जो विशेषता है ना वो मुगल दरबार की यानी कि मुगल कला की, मुगल शैली की विशेषता है। और क्योंकि मुगल कलाकारों ने आके बीकानेर शैली में काम किया है तो इस वजह से बीकानेर शैली में व्यक्ति चित्र भी बनाए गए हैं। गोल मेघमालाओं का, सारसों का, परियों का, पक्षियों का, बिजली जो चमक रही है उसके साथ इन सब चीज़ों का चित्रांकन किया गया है। नीला आकाश बनाया गया है और गोल झालर बनाई गई है मेघों की, मेघ से मतलब है बादलों की, ठीक है। पीले, नीले, स्वर्ण रंगों का प्रयोग हुआ है। बैंगनीपन लिए हुए लाल रंग यहाँ की प्रमुख विशेषता है। मतलब कि लाल रंग में थोड़ा थोड़ा सा बैंगनी जो निकल के आता है, आभासी देता है बैंगनी कलर की, वो वाला कलर यहाँ पर बीकानेर शैली में प्रयोग हुआ है। अब बात कर लेते हैं किशनगढ़ शैली की, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट शैली है। तो राजस्थानी शैली को अपनी विशेष शैली प्रदान करने वाला किशनगढ़ राज्य राजस्थान के लगभग मध्य में स्थित है।
राजस्थान में यह नगर मुद्री की नग मुद्री में नग की भांति जड़ा हुआ है। देखिए इस लाइन को अगर मैं आपको समझाऊं तो मुद्री में नग यानी कि कोई भी एक मुद्री को मैं नहीं यहाँ पर आपको डिफाइन कर पाऊँगी, लेकिन कोई भी सुंदर सी चीज़ में अगर एक नग को जड़ दिया जाए तो वो नग उस वस्तु की विशेषता को और ज़्यादा बढ़ा देता है। तो इसी तरह से संपूर्ण राजस्थानी शैली में चित्र तो बूंदी शैली में भी अच्छे बने हैं, जोधपुर में भी अच्छे बने हैं, मेवाड़ में भी अच्छे बने हैं, लेकिन अगर उसमें नग की बात की जाए, उस राजस्थान मुद्री, अगर राजस्थान को मुद्री यहाँ पर काउंट किया जाए तो किशनगढ़ को हम उस नग मतलब किशनगढ़ को नग बोला जाएगा। यानी कि सबसे सुंदर चित्र राजस्थानी शैली में किशनगढ़ में बने हैं। ठीक है, इस राज्य की स्थापना जो है वो जोधपुर के राजा उदय सिंह के आठवें पुत्र किशन सिंह ने की है। ठीक है, और कब की है तो 1608 ईस्वी में की है। उन्हीं के नाम पे इस नगर का नाम किशनगढ़ पड़ा। राजा किशन सिंह नटवर गोपाल की पूजा करते थे, यानी कि श्री कृष्ण के भक्त थे। तो किशनगढ़ चित्रों में जो टेक्सचर है, यानी कि जो पोत है, टेक्सचर और पोत से मतलब है धरातल, ठीक है, यानी जिस पर चित्र बनाया जाता है उसको विशेष महत्व दिया गया। ठीक है, उन्होंने वस्त्रों तथा भवनों में जो का त्यों अंकन करने की विधि को अपनाया। जो का त्यों से मतलब है कि जैसा भवन दिख रहा है, जिस तरह के भवन, जिस तरह के वस्त्र उस नायक ने या नायिका ने पहने हुए हैं, उसी को चित्रित करने का प्रयास किया गया है। हाथों की मुद्राओं को, मुख की मुद्राओं को, भाव को और रेखाओं को विशेष महत्व किशनगढ़ शैली में दिया गया है। इसके साथ ही साथ राजस्थानी शैली में जो किशनगढ़ कला केंद्र है वहाँ पर प्राकृतिक चित्र भी बहुत अच्छे बने हैं, जैसे झीलों का, पहाड़ियों का, वन प्रदेशों का, बगीचों का, पक्षियों का, ठीक है। और जो इमारत है उनको सफ़ेद संगमरमर से चित्रित चित्रकारों ने दिखाया है, हरे हरे वन दिखाए हैं, उष्ण यानी कि गर्म रंगों से स्त्री व पुरुष के जो वस्त्र हैं उनको चित्रित किया गया है, फवारे बनाए गए हैं, तैरते हुए सारस बनाए गए हैं। और जो यहाँ की रंग योजना है बेटा वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर सरल है। कहाँ की? किशनगढ़ की हम बात कर रहे हैं। गुलाबी रंग के हाशिए तथा हरे रंगों के मिश्रण से हाशियों का यहाँ पर निर्माण किया गया। अब एक नया वर्ड आ गया है कि हाशिया क्या होता है।
तो हाशिया होता है बेटा, कोई भी चित्र को अगर हम चारों तरफ से एक बॉर्डर बना दें, हाँ, तो उस बॉर्डर को अब हम सजा दें किसी रंगों से या फूल और पत्तियों से या किसी भी दूसरी चीज़ से, ठीक है, तो वो हाशिया कहलाता है। यानी कि चित्र के चारों तरफ छोड़ा गया मार्जिन या बॉर्डर हाशिया कहलाएगा। और वो जो हाशिया है वो गुलाबी और हरा बनाया गया है, कहाँ पर? किशनगढ़ शैली में। इसके अलावा इनके जो विषय हैं वो भागवत पुराण है, गीत गोविंद है, नागरीदास के पद हैं। नागरीदास देखो किसकी बात हो रही है, दोबारा से आप समझ लो, सावंत सिंह की बात हो रही है। वो सावंत सिंह जिन्होंने किशनगढ़ शैली को एक चरम समय दिया, जिनके समय पे निहाल चंद चित्रकार ने बहुत सुंदर चित्र बनाए और सबसे सुंदर चित्र था बनी ठनी, ठीक है। दरबारी वैभव, विलास, ये सारे विषयों पर आधारित चित्र बने हैं। अब बात कर लेते हैं जयपुर शैली की। तो मुगल शैली से प्रभावित जयपुर शैली के चित्रों में मुखाकृति चित्रों तथा व्यक्ति चित्रों का विशेष स्थान है। व्यक्ति चित्र और मुखाकृति चित्र एक ही बात है बेटा। मुखाकृति यानी कि ऐसा चित्र जिसके अंदर फेस दिखाई दे, और व्यक्ति चित्र मतलब जिसके अंदर फेस, गर्दन और थोड़े से कंधे, जैसा कि पासपोर्ट साइज फोटो होता है, इतना व्यक्ति चित्र दिखाई दे। कमर तक भी कहीं कहीं पर चित्र बने हैं, लेकिन समझाने के लिए मैं तुम्हें बता रही हूँ, ठीक है। तो ये व्यक्ति चित्र अब बनते किससे थे? या तो राजाओं के बनते थे, या तो उसके दरबार में जो प्रमुख होते थे, जिसको बोल, जैसे सांसद होते थे, या और उनके मुख्य पद दिए गए होते थे, विशेष पद दिए गए होते थे, तो उनके बनते थे, या तो राजा की पत्नी के, या तो माता के, इस तरह के चित्र जो थे व्यक्ति चित्र बनते थे, ठीक है। और ये जो परंपरा है ना, ये मुगल दरबार से आई थी। पहले तो बीकानेर में क्योंकि मुगल चित्रकार आ गए, और जयपुर में क्या था बनने का कारण, क्योंकि जयपुर शैली पे सर्वाधिक मुगल प्रभाव था। यहाँ की जो जयपुर राज्य की जो लड़कियाँ थीं उनसे विवाह किया गया था मुगल दरबार में, तो इस वजह से ये दोनों जयपुर पे सबसे ज़्यादा मुगल प्रभाव आया और इसी कारण यहाँ पर व्यक्ति चित्रों की भी अधिकता हो गई। इसके अलावा बेटा यहाँ पर कृष्ण से संबंधित चित्र तो देखो संपूर्ण राजस्थानी शैली में बने हैं, नायिका भेद पर आधारित चित्र बने हैं, शिकार दृश्य भी हुआ है, दरबारी चित्रांकन, राग रागनियाँ, इन सब पर चित्रांकन जयपुर शैली में भी हुआ है। यहाँ की जो रेखाएं हैं बेटा कोमल है, प्रभावपूर्ण है। काली रेखाओं का प्रयोग चेहरे की सीमा रेखा के किनारे हल्की गोलाई यानी कि चेहरे में उभार एक तरह से लाने के लिए, थ्री डी प्रभाव एक तरह से दिखाने के लिए जयपुर शैली में किया गया है। सुंदर मुद्राएं, भावपूर्ण मुद्राओं का प्रयोग किया गया है। कपड़ों का साज सामान, आभूषणों में सुंदर आलेखन यहाँ पर बनाए गए हैं। पशु पक्षियों का सुंदर चित्रांकन हुआ है, यथार्थ अंकन किया गया है। अब एक नया वर्ड आया है यथार्थ।
यथार्थ क्या होता है? जैसा है उसको एज it is ऐसे दिखाना, है ना। मतलब जैसे अगर हम हाथ का चित्रांकन करें तो हाथों में जो नसें दिखती हैं उन नसों को भी दिखाना यथार्थ चित्रांकन होता है। तो इस शैली में जो है वो हरे रंग की प्रधानता रही है। क्यों? क्योंकि हरा रंग किसका? आ, मुस्लिम संप्रदाय का प्रतीक है। और जयपुर शैली प्रभावित थी मुगल कला से, मुगल कलाकारों से, मुगल शासकों से, मुगल दरबार से, तो इस वजह से जयपुर शैली में हरे रंग की प्रधानता रही है। प्रधानता मतलब ज़्यादा प्रयोग में किया गया है हरा रंग। लेकिन इसके अलावा पीले रंग, लाल रंग, नीले रंग, सफ़ेद रंग और काले रंगों का भी प्रयोग जयपुर शैली में किया गया है। तो ये थी बेटा आपकी उपशैलियाँ, ठीक है, जिनका जो आपके syllabus में है, जयपुर है, बीकानेर है, आपने उन सबको पढ़ा। अब है राजस्थानी शैली पर चित्र। तो कौन-कौन से चित्र आपसे पूछे जा, जा सकते हैं, किन-किन चित्रों पर आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं जो आपके syllabus में दिए गए हैं, अब उनको हम देख लेते हैं। अब आप देखोगे बेटा राजस्थानी शैली के चित्र। तो सबसे पहले जो मैं चित्र आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ वो है राधा बनी ठनी, ठीक है। बनी ठनी का चित्र लेके आई हूँ, बहुत ज़्यादा फेमस चित्र है। आपको मैंने इससे पहले जब मैं किशनगढ़ शैली को पढ़ा रही थी तब भी मैंने आपको बताया था कि आ, सबसे फेमस चित्र किशनगढ़ शैली का या सारी राजस्थानी, संपूर्ण राजस्थानी शैली का अगर बात करें तो सबसे सुंदर चित्र है राजा बनी ठनी। अब जब राधा बनी ठनी सबसे ज़्यादा सुंदर चित्र है तो सबसे पहली बात दिमाग में आती है कि कौन सी शैली का है, तो किशनगढ़ शैली का है। दूसरे नंबर पे बात दिमाग में आती है कि किसने बनाया, तो शहाबुद्दीन सॉरी किसने बनाया के नाम पे याद आ जाता है, निहाल चंद ने बनाया। और किसके समय पे बना, तो राजा सावंत सिंह के समय बना। इस चीज़ों को याद कर लो, राजस्थानी शैली का सबसे फेमस चित्र है राधा बनी ठनी। बनाया किसने है, तो सूरज ध्वज निहाल चंद, जिनको मोर ध्वज निहाल चंद के नाम से भी जाना जाता है, ये इसके चित्रकार थे। और किन्होंने बनवाया, तो राजा सावंत सिंह ने बनवाया। उस समय किशनगढ़ के राजा थे राजा सावंत सिंह, जिन्होंने इस चित्र को बनवाया। और चौथी बात, कौन सी शैली का है, तो किशनगढ़ शैली का है। और इस क्वेश्चन पे मैं गारंटी देती हूँ कि पक्का ये वाला क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, चाहे किस भी तरह से इस क्वेश्चन से रिलेटेड, मतलब इस चित्र से रिलेटेड क्वेश्चन किसी भी तरह से आ जाए, लेकिन आएगा जरूर। इस चित्र में एक महिला आकृति को नीली पारदर्शी ओढ़नी ओढ़े काले घुंघराले बालों के साथ राधा के रूप में निहाल चंद ने चित्रित किया है। समझ रहे हो ना इस बात को? एक महिला का चित्र है ये, जिसने नीली पारदर्शी ओढ़नी यानी कि नीले रंग का दुपट्टा चुनरी ओढ़ी हुई है और उसके काले लंबे घुंघराले बाल हैं, और इस महिला को राधा के रूप में चित्रित किया है। और किसने चित्रित किया है, तो निहाल चंद ने चित्रित किया है।
चित्र की विशेषता उसकी अध खुली, यानी कि जो महिला है उसने अध खुली मृगनयनी उसकी आंखें हैं, जो इस चित्र की प्रमुख विशेषता है। चित्र में कलाकार ने महिला को सफ़ेद मोतियों के आभूषणों से सुसज्जित चित्रित किया हुआ है। बनी ठनी ने अपने बाएं हाथ में, यानी कि अपने उल्टे हाथ में कमल की कलियों को पकड़ा हुआ है और दो कलियां हैं वो, ठीक है, और उन कलियों का रंग हल्का गुलाबी है। और सीधे हाथ की उंगली और अंगूठे की मदद से उसने अपने दुपट्टे को पकड़े हुए चित्रित किया हुआ है, यानी उस महिला ने अपने दोनों मतलब सीधे हाथ से अंगूठे और उंगली की मदद से पकड़ा हुआ है अपने दुपट्टे को। अब मैं आपको ये चित्र दिखाने वाली हूँ। तो बेटा आपको आपकी स्क्रीन पर दिख गया है चित्र बनी ठनी, ठीक है। महिला है, उसकी नुकीली नाक है, अधखुली आँख है, बड़ी सी सफ़ेद रंग के आभूषण उसने अधिकतर पहने हैं, नीले रंग की ओढ़नी है, उल्टे हाथ में उसने दो कमल की कलियों को पकड़ा है और सीधे हाथ अंगूठे और उंगली की मदद से दुपट्टे को संभाले हुए हैं। नारंगी या फिर लाल रंग की चोली उसने पहनी हुई है। ये राजस्थानी शैली का सबसे सुंदर चित्र है जो इस वक्त आप देख रहे हैं। अब इस चित्र के बारे में थोड़ी और बात कर लेते हैं। चित्र बेटा आपने देख लिया है, चित्रकार का नाम निहाल चंद आपको पता है, पूरा नाम सूरज ध्वज निहाल चंद है। कहीं कहीं पर मोरध्वज निहाल चंद भी आप इसको पढ़ लेते हैं। ये किशनगढ़ शैली का सर्वोत्तम चित्रकार था, मैं आपको बता चुकी हूँ। सावंत सिंह राजा थे, शासक थे उस समय जिस समय ये चित्र बना। इनका उपनाम नागरीदास है और नागरीदास नाम से ही सावंत सिंह ने पिछहत्तर ग्रंथों की रचना करी और इन ग्रंथों के समूह को नागर सामुच्चय नाम से जाना जाता है। मैं आपको इसके बारे में बता चुकी हूँ। दूसरा चित्र है बेटा मारु रागिनी, ठीक है बेटा। मारु रागिनी चित्र के जो चित्रकार हैं वो साहबदीन हैं और जो ये चित्र है वो मेवाड़ के उदयपुर कला केंद्र का चित्र है, यानी मेवाड़ शैली का चित्र इसको कहा जाएगा। मेवाड़ में उदयपुर एक जगह है जहाँ पर ये चित्र बना था। अब मारु रागिनी चित्र में क्या है कि एक राजा है, उसको ऊँट पे सवार दिखाया गया है एक रेगिस्तान में, उसके साथ एक रानी या राजकुमारी को दिखाया गया है। मतलब कि ये कथा है एक प्रेमी जोड़े की, मतलब राजा जो है वो उस राजकुमारी को लेकर के आ रहा है, उसके राज्य से एक तरह से भगा करके ला रहा है, उसके माता-पिता की मर्जी के बिना ला रहा है। तो रेगिस्तान में क्या होता है कि ऊँट ऐसे चलता है जैसे घोड़ा दौड़ता है, तो ऊँट पर लेकर के उसको जा रहा है। तो ये बहुत ही ज़्यादा फेमस वहाँ की लोक कथा है मारू रागिनी, जिसको ढोला मारू नाम से भी जानते हैं। और जोधपुर शैली में भी ढोला मारू पर चित्र बने हैं, लेकिन जो आपके सिलेबस में है वो मेवाड़ शैली का है।
ठीक है, और ये उदयपुर कला केंद्र पर बना है। रागमाला सीरीज का ये चित्र है। साहबदीन ने इसको बनाया है अठारहवीं शताब्दी में। रेगिस्तानी पृष्ठभूमि दिखाने का मतलब है कि पीले रंग का अधिक प्रयोग इस चित्र में किया है। ऊंट पर सवारी करते हुए दिखाया गया है और उस ऊंट को एक सेवक लेकर के चल रहा है, जबकि दो पुरुष अंगरक्षक जो कि तलवार, भाले और खंजर के साथ साथ सुसज्जित हैं, वो भी इनके साथ चल रहे हैं। इनके अंगरक्षक हैं, राजा और रानी की मदद कर रहे हैं और एक कुत्ता भी इनके साथ रेगिस्तान में दौड़ता नजर आ रहा है, जो कि गतिमान अवस्था में चित्रित किया गया है। अब मैं आपको ये वाला चित्र दिखाऊंगी। तो बेटा आपको आपकी स्क्रीन पर इस वक्त दिख रहा होगा, ये जो चित्र है वो मारु रागिनी का है। ये वो राजा हैं, वो रानी है, घोड़े पर सवार हैं, पीछे रेतील है, रेत के टीले हैं जिनको पीले रंग से दिखाया गया है। देवनागरी लिपि में ऊपर कुछ कुछ लिखा है। ये आगे अंगरक्षक है जो चल रहा है, सॉरी ऊंट को, ऊंट का मतलब महावत एक तरह से, जो हाथी का तो भाई जो चलाता है उसको महावत बोलते हैं और जो ऊंट को चलाता होगा उसको जो भी बोलते हैं, तो वो वही बंदा है जो ऊंट को चला रहा है। और ये दो अंगरक्षक हैं जिन्होंने अपने कंधे पर आ, तलवार को रखा हुआ है, साथ में एक वाइट डॉगी है जो दौड़ता हुआ दिख रहा है। तो ये है आपका चित्र मारु रागिनी, जो कि जोधपुर सॉरी जो कि मेवाड़ शैली में बना है उदयपुर केंद्र पर। बात करते हैं अब हमारे तीसरे चित्र की। तो बेटा हमारा तीसरा चित्र है राजा अनिरुद्ध सिंह हांडा, जिसके चित्रकार हैं उत्कल राम और इनकी शैली है बूंदी शैली। इस चित्र में तेज गति से दौड़ते सफ़ेद घोड़े पर विशिष्ट आभूषणों के साथ सिर पर बेहद अलंकृत मुगलिया पगड़ी धारण किए हुए एक युवा राजपूत राजा को दिखाया गया है। घोड़े की गति और सजीवता ही इस चित्र की प्रमुख विशेषता है। एक नज़र आप इस चित्र पर भी डाल लीजिए। तो बेटा आप लोगों की स्क्रीन पर आपको ये चित्र दिख रहा होगा। देखिए कितना सुंदर सफ़ेद घोड़ा बनाया हुआ है और ये घोड़ा ही इस चित्र की प्रमुख विशेषता है। इसकी जो पूंछ है वो पीछे से ऐसे हवा के वेग से उठी हुई दिखाई गई है, यानी चित्र के अंदर चित्रकार ने गति को दिखाने का कितना ही बढ़िया प्रयास यहाँ पर किया है। ठीक है बेटा, अब हम अपना नेक्स्ट चित्र देखेंगे। चौथा चित्र बेटा जो आपके सिलेबस में है वो है झूले पर कृष्ण। ठीक है, इसके चित्रकार हैं नूरदीन, शैली है बीकानेर। और इस चित्र में जो है दो फलक दिखाए गए हैं। जो ऊपर वाला फलक है उसमें बाईं ओर कृष्ण को झूले पर बैठे हुए दिखाया है और राधा को छत पर बैठे हुए दिखाया है, जो कि दोनों आपस में वार्तालाप कर रहे हैं। कृष्ण के शरीर का रंग नीला है और सर पर मुकुट है। शरीर के निचले भाग में उन्होंने लाल रंग की धोती पहनी हुई है। राधा को पीले वस्त्रों में लाल ओढ़नी के साथ, ये थोड़ा सा मिसप्रिंट हो जाता है बेटा, ओढ़नी के साथ चित्रित किया गया है। जो दूसरा फलक है वो राधा और कृष्ण को एक उपवन में बैठे हुए दिखाया है। दूसरा फलक यानी नीचे वाले हिस्से में और उनके बीच एक दासी को चित्रित किया गया है। ऐसा लग रहा है मानो वह दासी उन दोनों के संदेशों को एक दूसरे तक पहुंचा रही है। ठीक है, एक बार इस चित्र को भी देख लीजिए बेटा।
बेटा ये चित्र आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है। ये देखिए दो फलक हैं इस चित्र में, एक ऊपर और एक नीचे। ऊपर वाले चित्र में कृष्ण घोड़े पर, झूले पर बैठे हुए हैं, सर पर मुकुट है, लाल धोती है, नीले रंग से उनका शरीर बनाया है, कमर को आराम देने के लिए पीछे तकिया भी दिखाया है। ऐसे ही राधा रानी है जिनको छत पर बैठे हुए दिखाया है और नीचे वाले फलक में बहुत सारे पेड़ पौधे हैं, दोनों को उपवन में बाग में बैठे हुए दिखाया है। यहाँ पर कृष्ण ने पीले रंग की धोती पहनी है और राधा ने भी यहाँ पे पीले रंग के वस्त्र लाल चुनरी के साथ पहने हुए हैं। एक दासी है जो राधा का संदेश लेकर कृष्ण के पास गई है, ऐसा इस चित्र को देख के प्रतीत हो रहा है। चलिए बेटा आपके सिलेबस का नेक्स्ट चित्र देख लेते हैं। बेटा नेक्स्ट चित्र है आपका चौगान प्लेयर्स। ठीक है, चौगान एक खेल होता है, पोलो की तरह खेला जाता था पहले, जिसके चित्रकार हैं दाना प्रसाद और ये जोधपुर शैली का चित्र है। छह राजकुमारियों को अपने अपने घोड़ों पर सवार दिखाया गया है। एक घास के मैदान में ये लोग लाल रंग की छड़ियों की सहायता से पोलो खेलते हुए दिखाई गई हैं। ठीक है, तो ये हो गया चौगान प्लेयर्स चित्र। अब इस चित्र को भी एक बार आप लोग देख लीजिए। तो बेटा आप लोगों को आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है चौगान प्लेयर्स का चित्र। छः घोड़े हैं, आप काउंट कीजिए, और छह राजकुमारियां हैं। छहों घोड़ों का रंग अलग है और राजकुमारियों ने अलग-अलग रंग के वस्त्र पहने हैं, लेकिन छहों राजकुमारियों की जो चुनरियाँ छड़ियाँ हैं वो लाल रंग की है और वो एक बॉल को घेरने का प्रयास अपनी छड़ियों की मदद से कर रही हैं। इसी चित्र को चौगान प्लेयर्स चित्र के नाम से जाना जाता है। अब बेटा आपके सिलेबस में जो चित्र दिया गया है वो है चित्रकूट में भरत राम से मिलते हुए, जिसको राम भरत मिलाप भी कहते हैं। तो ये वाला जो चित्र है बेटा वो गु, गुमान नामक चित्रकार हैं, उन्होंने बनाया है और ये जयपुर शैली के चित्रकार थे, जयपुर शैली में ये चित्र बना है। इस चित्र की जो प्रमुख विशेषता है वो है 49 मानव आकृतियाँ, यानी इस चित्र में गुमान ने 49 मानव आकृतियों को चित्रित किया है और रामायण का एक दृश्य यहाँ पर उन्होंने दिखाने का प्रयास किया है, जो उन्होंने कागज़ पर ही ये चित्र बनाया है, जल रंग की मदद से बनाया है। कौन सा दृश्य है जिसमें भरत राम से मिलने जाते हैं और आग्रह करते हैं कि वो वापस से आ जाएं और अपने राज्य में राज्य करें, मतलब शासक बने, राजा बने और प्रजा का ध्यान रखें। तो इसमें वो अपनी चारों माताओं के साथ उनके पास गए थे चित्रकूट में और उनकी माता की जो दासियां थीं वो भी साथ में गई थीं और सभी महिलाओं को जिसमें कि मुख्यतः उनकी माँ और दासियाँ शामिल हैं, सफ़ेद साड़ी में दिखाया गया है। क्यों? क्योंकि महाराज दशरथ की मृत्यु हो गई है और वो शोक में है, ठीक है। और जो पुरुष आकृतियाँ हैं बेटा उनको श्याम वर्ण में यानी कि काले रंग में चित्रित किया गया है। एक बार आप लोग इस चित्र को भी देख लीजिए। तो ये है बेटा आपकी स्क्रीन पर आपका चित्र भरत राम से मिलते हुए या राम भरत मिलाप आप देख रहे हैं। अधिकतर महिलाओं ने रेड कलर की मतलब वाइट कलर की साड़ी पहनी हुई है जिसमें वो माताएं और उनकी दासियां शामिल हैं और पुरुष आकृतियां लगभग सभी जो हैं वो आ, मतलब श्याम वर्ण में चित्रित की गई हैं। ये है चित्र गुमान ने जो बनाया है जयपुर शैली में। चित्र का नाम है भरत राम मिलाप। तो बेटा ये थे चित्र जो आपके सिलेबस में दिए गए हैं। अब इसके अलावा कुछ इम्पोर्टेंट बातें, कुछ इम्पोर्टेंट तथ्य भी मैं आपके राजस्थानी शैली पर लेकर के आई हूँ, जिससे कि राजस्थानी शैली में कुछ ऐसा ना रहे जो कि छूट जाए। मैंने इस पूरी वीडियो में पूरी राजस्थानी शैली को बेटा मैंने इस वीडियो में कवर करने की कोशिश की है और उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको काफ़ी अच्छी भी लग रही होगी, समझ भी आ रही होगी। मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लग रही है, समझ आ रही है तो, और मुझे नेक्स्ट वीडियो भी लेकर के आनी चाहिए, पूरा टॉपिक उसमें कवर करना चाहिए या फिर मैं कुछ कुछ छोटे छोटे पॉइंट्स पर आपके लिए वीडियो अलग से लेकर के आऊँ, तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो पहला पॉइंट है आर्ष रामायण चित्र का चित्रांकन जो है वो मनोहर ने किया है, मेवाड़ शैली में किया है। मनोहर एक चित्रकार का नाम है और चित्र है आर्ष रामायण, ठीक है। आर्ष रामायण चित्र मनोहर ने बनाया है, मेवाड़ शैली में बनाया है। ये चीज़ आपके सिलेबस में भी दी हुई है। सेकंड है दरबारी उत्सव युद्ध के दृश्य जो बनाए गए हैं वो राजा जगत सिंह द्वितीय के समय पर बनाए गए हैं। कौन सी शैली में? मेवाड़ शैली में, ठीक है। थर्ड है बेटा राजस्थानी शैली में रागमाला व रसिक प्रिया पर सर्वाधिक जो चित्रांकन हुआ है वो बूंदी शैली में हुआ है। देखो संपूर्ण राजस्थानी शैली की बात हो रही है, पूरी राजस्थानी शैली में जितने भी कला केंद्र हैं उसमें सबसे ज़्यादा रागमाला या रसिक प्रिया पर चित्रांकन बूंदी शैली में हुआ है। फोर्थ पॉइंट है संपूर्ण राजस्थानी शैली में सर्वाधिक शिकार दृश्य जो हैं वो कोटा शैली में बने हैं। शिकार दृश्य मतलब जंगल, वन और वहाँ पर शिकार करते हुए जो टोलियों का चित्रांकन हुआ है सर्वाधिक मात्रा में वो कोटा में हुआ है। एक है राजस्थानी शैली का जो सबसे सुंदर चित्र है, ये तो आपको पता ही होगा, अब तक कितनी बार इसका जिक्र आ चुका है, तो राधा बानी ठनी का चित्र सबसे सुंदर चित्र है राजस्थानी शैली का। और राजस्थानी शैली की जयपुर शैली पर सर्वाधिक मुगल प्रभाव रहा और क्यों रहा, आप लोग मुझे बताओगे कमेंट बॉक्स में, ज़रूर बताना क्यों रहा मुगल प्रभाव सर्वाधिक जयपुर शैली पर।
ठीक है, ये मैं ज़रूर पढ़ूंगी आप सभी के कमेंट्स। और सेवन पॉइंट है, जयपुर शैली का जन्म समय राजा प्रताप सिंह के समय माना जाता है। मतलब जो इसका चरम समय, सबसे अच्छे चित्र जो जयपुर शैली में बने, तो जन्म समय यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट है ये, जन्म समय से तो अगर जयपुर शैली का जन्म माना जाएगा तो वो तो जयसिंह ने जयपुर राज्य को बसाया था, लेकिन चरम समय की बात हो रही है, जिस समय बहुत सुंदर चित्र बने तो वो राजा प्रताप सिंह के समय पर बने। और ये है नेक्स्ट, जयपुर शैली में सर्वश्रेष्ठ चित्रकार का जो नाम है वो साहिब राम है। ये हमने पढ़ा था, साहिब राम सबसे सुंदर चित्र बनाता था जयपुर शैली में और ये वहाँ का फेमस चित्रकार था। पॉइंट नाइन, बूंदी शैली के सर्वाधिक चित्र जो हैं वर्तमान में अगर आप इन चित्रों को देखना चाहते हो तो विक्टोरिया एंड एल्बर्ट म्यूजियम लंदन में ये वाले चित्र रखे हुए हैं। राग दीपक, राग भैरव, राग बिलावर, यानी कि राग रागनियों पर जो चित्र बने हैं, अधिकतर चित्र बने हैं वो बूंदी शैली में बने हैं। किशनगढ़ शैली के जो संस्थापक चित्रकार हैं वो निहाल चंद हैं, जिनका पूरा नाम सूरज ध्वज निहाल चंद या फिर मोरध्वज निहाल चंद भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर टॉपिक मतलब एक तरह से पॉइंट ट्वेल्व है कि संपूर्ण राजस्थानी शैली का प्रमुख विषय राधा और कृष्ण के प्रेम पर आधारित रहा है। वैष्णव संप्रदाय के चित्र सर्वाधिक मात्रा में राजस्थानी शैली में बने हैं। नेक्स्ट, राजस्थानी शैली में महिला आकृति को राधा और पुरुष आकृति को कृष्ण के रूप में चित्रित किया गया है। फोर्टीन पॉइंट है, किशनगढ़ शैली के चित्रों की खोज जो है वो की थी एरिक डी क्विंटन ने, या क्रिंसन बीन को बोला जाता है। बनी ठनी चित्र भी इन्होंने ही खोजा था। कब? 1948 में। ठीक है बेटा। नेक्स्ट है, राजस्थानी शैली की रेखा जो है वो प्रवाह में, गति में, मतलब लयदार भागती दौड़ती नजर आती हैं। और जयपुर शहर जो है वो राव जोधा ने बसाया था, हम पढ़ चुके हैं। राव बीका के नाम पे बीकानेर शहर की स्थापना हुई और राव बीका ने ही इस शहर को बसाया भी था। रुकनुद्दीन जो था वो बीकानेर शैली का सर्वप्रमुख, ये सर्वप्रमुख नहीं सर्वप्रमुख चित्रकार था। और नाथ द्वारा जो है वो उपशैली है किसकी? मेवाड़ शैली की। नाथ द्वारा शैली मेवाड़ शैली की उपशैली है, जैसा कि हम शुरू में ही पढ़ चुके हैं। और नाथ द्वारा में श्रीनाथ जी के चित्र बने हैं। कौन से चित्र? पिछवाई चित्र, यानी पिछवाई चित्रों का संबंध कहाँ से है? नाथ द्वारा से। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उम्मीद है कि ये भी तुमसे पूछा जाए।
और ये बीसवां पॉइंट यही है कि पिछवाई चित्रण कहाँ का है, तो वो नाथ द्वारा का है। तो बेटा मैंने इस वीडियो में पूरी की पूरी राजस्थानी शैली को कवर करने की कोशिश की है। ट्वेल्थ क्लास के हिसाब से आपके CUET main domain subject का जो syllabus दिया गया है उसके हिसाब से। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा, आपके लिए यूज़फुल रहेगा। तो बेटा अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करना मत भूलना, दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना, चैनल भी सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कि आपका CUET का syllabus आप जल्दी से तैयार कर सकें शिक्षाप्रवाह की मदद से।